हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आपको chum chum बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसानी तरीके से बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। मिठाई बनाने के लिए हमको चाहिए डेढ़ सौ ग्राम चीनी, डेढ़ चम्मच विनेगर। विनेगर के जगह पे आप नींबू का रस भी उपयोग कर सकते हैं। डेढ़ चम्मच सूजी, पानी चाहिए और हम एक लीटर दूध लिए हैं, जिसको हम गैस पर चढ़ा दिए हैं। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं। गैस को हम ऑन कर चुके हैं। दूध को हम उबाल लेंगे। दूध अब हमारा उबल चुका है, उसमें हम विनेगर ऐड कर देंगे। विनेगर ऐड करने के बाद दूध हमारा फट गया है। देखिए, दूध हमारा फट चुका है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। चीनी को हम मिक्सी में चला लिए हैं, इसका पाउडर तैयार कर लिए हैं। इधर हम एक बर्तन लेंगे, इस पर छलनी डाल के ऊपर से कॉटन का कपड़ा डाल देंगे और फटे हुए दूध को हम उस पर डाल देंगे। सारे फटे हुए दूध को हम उस पर डाल देंगे और उसको चम्मच से चला देंगे। चम्मच से चला के उसका पानी उससे निकल जाएगा। फिर अब हम उसमें ठंडा पानी डाल के उसको धो लेंगे। इसको धोने से होगा कि छेना हमारा मुलायम हो जाएगा और साथ में उसका अगर खट्टापन होगा तो वो भी ख़त्म हो जाएगा। हम छेना को हाथ से धो लेते हैं। छेना को हम धो चुके हैं। अब हम इसको क्या करेंगे, सारे छेने का हम पानी जो एक्स्ट्रा है वो सब हम निकाल लेंगे और उसको अच्छे तरीके से दबा के पानी हम निचोड़ देंगे। सारा पानी हम निचोड़ चुके हैं। अब उसको एक थाली में डाल देंगे। थाली में रख के हम उसको तोड़ लेंगे। छेना को हम तोड़ रहे हैं। फिर उसमें हम एक चम्मच पिसी हुई चीनी डाल देंगे और डेढ़ चम्मच अब उसमें हम सूजी ऐड कर दिए हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम मिला लेंगे और मसल मसल के इसको चिकना हम डो तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमको मसलना है और इसको चिकना बना लेना है। ये जल्द ही चिकना हो जाता है। यह खाने में मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आप अगर एक बार बनाइएगा तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करिए। अब इसको हम लंबा कर लिए हैं। इधर हम गैस को ऑन कर देंगे और एक गिलास पानी डाल देंगे।
एक गिलास पानी डालने के बाद उसमें हम पीसी हुई चीनी है, वो भी डाल देंगे। पीसी हुई चीनी डाल देंगे सारा हम और फिर से उसमें हम एक गिलास पानी और डाल देंगे। दो गिलास पानी हमको डाल देना है उसमें। इधर हम इसका पीस चाकू की सहायता से कट कर देंगे। चाकू से काटने से होगा, हम बराबर भाग में इसको काट लेंगे और इसके पीस को हम इस तरह से लंबा लंबा बना लेंगे। इसी तरह से इसका आकार देना है हमको। सारे chum chum को हम इसी तरह से बना लेंगे। इधर हम 500 ग्राम पानी गर्म करके रख लिए हैं। सारा chum chum हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। चीनी हमारा घुल चुका है, अब उसमें हम chum chum को डाल देंगे। chum chum सारा डाल देंगे, उसके बाद इसको हम ढक देंगे। सारा chum chum हम डाल चुके हैं, अब इसको हम ढक देंगे। और ढकने के बाद सात आठ मिनट के बाद हम इसको ढक्कन हटा के चेक कर लेंगे और इसमें हम आधा ग्लास के करीब गर्म पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद हम फिर से इसको ढक देंगे और फिर से सात आठ मिनट हो चुका है और फिर सात आठ मिनट के बाद हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे आधा ग्लास। इसी प्रक्रिया को हमको सात आठ मिनट के अंतराल पर तीन, दो तीन बार दोहरा देना है। करीब करीब इसको पकने में पच्चीस मिनट का टाइम लग जाता है। अब chum chum हमारा बन के रेडी हो चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब इसको चाशनी में डाल के, अब इसको हम चाशनी में दो तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे तरीके से चाशनी को सोख ले। दो तीन घंटा हमारा अब हो चुका है। और इस पर हम मावा कद्दूकस करके डाल देंगे। अगर आपके पास मावा है तो कद्दूकस करके डाल दीजिए, नहीं तो कोई बात नहीं। मावा कद्दूकस करके डालने पर, मावा डालने पर ये बहुत ही और ज़्यादा स्वाद बढ़ा देता है। आपको ये मिठाई कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइए। अगर आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.